जय माता दी, जय माँ कामाख्या, देव राधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल, आपके प्रश्न, हमारे उत्तर। माँ भगवती जगत जननी को बारंबार उनके चरणों में नतमस्तक करते हुए उनकी आराधना से स्थान को और सभी को <clears throat> पवित्र करते हुए आपके प्रश्न और हमारे उत्तर में आपका स्वागत है। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वत वासिनी तम देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिय काम नाम देही में नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते। कामदे काम रूपस्ते सुभगे सुर सेविते करोमि दर्शन देव्यम सर कामार सिद्धये। ओम महेशानी महामाये चामुंडे मुंडमालिनी आयु आरोग्य ऐश्वर्य देही में देवी परमेश्वरी। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमस्तुते। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय काल विनाशिनी काली जय जय उमा रमा ब्रह्मानी जय जय सीता राधा रुक्मणी जय जय। महालक्ष्मी नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं सुरेश्वरी हरिप्रिये नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं दयानिधि काली काली महाकाली काली के पापनाशिनी खड़ग हस्ते मुंड हस्ते काली काली नमस्तुते। काली काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्वानंद करी देवी नारायणी नमस्तुते। नीरहार हार धन सार सुधाकरम भा कल्याणम दा कनक चंपक धाम भूषाम उतुंग पिन कुच कुंभ मनोहरांगी वाणी नमामि मनसा वत्सा विभूते। सरस्वती नमो नित्यम भद्रकाल्ये नमो नमः। वेद वेदांत वेदांग विद्या स्नानेभ्य एव च सरस्वती महाभागे विद्ये कमललोचने विद्यारूपे विशालाक्षी विद्यां देहि नमस्तुते। ऐं ह्रीं श्रीं वाग्वादिनी सरस्वती देवी मम जिह्वाग्रे सर्वविद्यां देहि नमस्तुते। ओम ऐं सरस्वत्यै नमः। <coughs> ओम ह्रीं दुर्गाय नमः। या जल जल प्रज्वल अग्नि रूपाय ओम होम ह्रीं श्रीं ज्वाला देवी नमो नमः। देवी प्रपन्नताति हरे प्रसीद प्रसीद मातर्ग जोखिलस्य प्रसिद्ध विश्वेश्वरी पाहि विश्वम तमीश्वरी देवी चराचरस्य शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमस्तुते। योनि मात्र शरीराय कुंजवासिनी कामदा रजस्वला महातेजा कामाक्षी ध्यायताम सदा।
काम प्रिया कामरता कामा काम स्वरूपिणी कामिनी कामिनी काम्या कामुका कामचारिणी काम बीच स्थिता काम पीठ निवासिनी कामदा काली कामदा कामहा काली कपाली करालिका। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु दयारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शान्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु क्षमारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ॐ ध्यायेत् काली महामायां त्रिनेत्रां बहुरूपिणीं चतुर्भुजां ललजिह्वां पूर्णचन्द्रनिभावनां नीलोत्पलदलश्यामां शत्रुसङ्गविदारिणीं नरमुण्ड तथा खड्गं कमलं वरदं तथा बिभ्राणां रक्तवर्णां दष्टाली घौरूपिणीम् अट्टाहासनिरतां सर्वदा च दिगम्बरां शवासनिस्थिता देवी मुण्डमालाय भूषितां शौरूढां महाभीमां घोरद्रष्टां वरप्रदां हास्ययुक्तां त्रिनेत्रां च कपालकर्तककारकं मुक्तकेशी ललजीवहं पिबन्तीं रुधिर्मुहुः चतुर्बाहुं युक्तां देवी वराभयकरां स्मरेत्। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिदां शूलं भुसण्डिं शिरः शङ्खसङ्गदति करे स्थिनां सर्वाङ्गभूषाव्रतां नीलाश्मद्युतिमास्यपाददशकां सेवे महाकालिकां यामो अस्त्वस्य पितो हरो कमलजो हन्तुं मधुं केटकम्। क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं हुं हुं दक्षिण कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं हुं हुं। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ क्लीं कृष्णाय नमः। ॐ लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ विष्णवे नमः। ॐ कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुभवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ॐ पुण्डरीकाक्षाय विद्महे गरुडवाहनाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हं हनुमते रुद्रात्मका हुं फट्। ॐ ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। अतुलितबलधामं हेमशैलाभदेहं दनुजवनकृशानुनं ज्ञानिनामग्रगण्यं सकलगुणनिधानं वारणा वानराणां धीशं रघुपति भक्तं वात जातं नमामि। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। ॐ देवताभ्यः पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः। तो ईश्वर क्या कहता है? वह ये कहता है कि तू करता वह है जो तू चाहता है। मनुष्य को ईश्वर कहता है कि तू करता वह है जो तू चाहता है, परंतु होता वह है जो मैं चाहता हूं। फिर आगे वह कहता है कि तू वह कर जो मैं चाहता हूं, फिर देखना वही होगा जो तू चाहता है। तो देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप मां भगवती की स्तुति सुन रहे थे। अब हम आते प्रश्न उत्तर के ऊपर। मां भगवती के चरणों में बारंबार नमन करते हुए प्रश्न यहां पर यह आता है कि हमारे घर पर साफ सफाई की गई दिवाली की, तो उसमें बहुत सी फटी पुरानी रामायण जी की किताब, सुंदरकांड की किताबें, हनुमान चालीसा की किताबें और कुछ धार्मिक किताबें आरती से संबंधित हो गई, कुछ चित्र से संबंधित हो गई, कुछ अष्टोत्तर शतनाम से संबंधित हो गई, ऐसी धार्मिक पुस्तकें मिली जो कई बार जल चुकी है, उन पे अगरबत्ती के गुल पड़ चुके हैं, पढ़ने में नहीं आ रही है, कुछ कटफट गई है, कुछ गल गई है। तो उन पुस्तकों का क्या किया जाए? रद्दी में हमने नहीं बेची है उनको, क्योंकि उन पे देवी देवताओं के फोटो भी थे और उन किताबों के अंदर कुछ मंत्र, स्तुतियां सब कुछ लिखा हुआ है। तो जिन महाशय जी ने प्रश्न किया है उनके लिए, या और भी लोगों के यहाँ पर भी किताबें खरीद के लाते हैं, धार्मिक पुस्तकें लाते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, पढ़ते लिखते नहीं हैं, तो वो धार्मिक किताबें अटाले में पड़ी रहती है और फिर धीरे धीरे वो गल जाती है, सड़ जाती है, फट जाती है, पढ़ने लायक स्थिति में नहीं रहती है, पानी लग जाता है। तो ऐसी किताबें जब दिवाली की साफ सफाई में निकलती है तो ऐसी समस्त किताबों को, पुस्तकों को या फोटो को, तस्वीरों को आपको विधि विधान से पूर्णिमा के दिन पूजन अर्चन करने के बाद माफी बोलते हुए इन किताबों को और सामान को जल में प्रवाह कर देना चाहिए।
जल में विसर्जित कर देना चाहिए। सबसे अच्छा तरीका इसका ये है। और यदि आपके आसपास के एरिया में कहीं पे जल नहीं हो, तालाब नहीं हो, कुआँ नहीं हो, बावड़ी नहीं हो, या फिर बहता पानी नहीं हो, तो एक गड्ढा करें। उस गड्ढे में विधि विधान से अगरबत्ती, कुमकुम, फूल, पुष्प वगैरह डालें। वहां पे एक नारियल फोड़ दें। उसके बाद में जितनी भी ये पुस्तकें हैं, उन पुस्तकों को गड्ढे के अंदर डाल दें। फिर पूजन का सामान, पुष्प वगैरह, हल्दी, रोली, अबीर, गुलाल, सिंदूर, ये सब डालने के बाद में मिठाई वगैरह रखते हुए उन पुस्तकों को जमीन के अंदर दफना दें, ताकि उन पुस्तकों का वहीं पर ही पूर्ण रूप से प्रकृति में वापस समाहित हो जाती है। तो पूर्णिमा के दिन ये काम आपको करना है। फिर दूसरा प्रश्न हमारे पास में ये आया है कि आजकल जो हम देख रहे हैं, नेट का प्रयोग होने की वजह से सब मनुष्यों को मालूम चल गया है कि तिथि कब से कब तक रहेगी और व्रत पर्व किस दिन मनाया जाए। आजकल दो दो बार व्रत पर्व मनाते हैं, कई जगह कुछ मना रहे हैं, कई जगह कुछ मना रहे हैं। तो इस तरीके से जब जब सभी हिंदू सनातन धर्मी एक हैं तो पर्व भी एक ही दिन मनाया जाना चाहिए, दूसरे दिन नहीं मनाना चाहिए। तो ये पंचांग लिखने वाले जो हैं, तथाकथित ज्योतिषी या पंडे पुजारी, या जिनका पीढ़ी दर पीढ़ी ये पेशा चला आ रहा है, तो इन पंचांग पंचांग लिखने वालों को सबको मिलकर के एक तिथि का निर्णय लेना चाहिए। तो प्रश्न यहाँ पे ये आया है कि ये व्रत उपवास जो अलग अलग बनते हैं, तो इसमें हम कौन से चीज को माने? एक ही जगह पर, एक ही शहर में, एक ही गांव में एक ही त्योहार को दो दिन मनाया जा रहा है। तो ऐसा होने में हम भी शंकास्पद रहते हैं, तो कृपया आप सुझाव दें कि हमें क्या करना चाहिए। तो मेरा ये विचार है कि जो पंचांग और तिथि पर्व होते हैं, ये पांच प्रकार की होती है, ये शास्त्र में लिखा हुआ है। उषः काल व्यापिनी त्योहार होता है, पर्व होता है, जो सुबह सुबह ही मनाया जाता है। उषा काल व्यापिनी होता है, उसमें शब्द लिखा रहता है कि ये त्योहार इस समय पे मनाया जाना चाहिए। सूर्योदय व्यापिनी त्योहार होता है। फिर तीसरा त्योहार होता है, व्रत पर्व होता है, मध्यान्ह व्यापिनी होता है। और चौथा होता है प्रदोष व्यापिनी तीज पर्व होता है, और निशित व्यापिनी व्रत पर्व होता है। तो जो त्योहार जिस तरीके से मनाना चाहिए उसमें जो आ जाए तो उसका निर्णय एक होना चाहिए। तो इस आधार पर निर्णय करना चाहिए।
तो आजकल तिथि कब से कब तक है, इसे जानने की ललक करीब करीब सभी मनुष्यों में होती है, जिससे बहुत सारे पंचांग से संबंधित विवाद बढ़ रहे हैं और अव्यवस्था फैल रही है। तो मेरा ये विचार है कि आपको ज्ञान होना चाहिए कि कौन सा पर्व कौन सी व्यापिनी तिथि में मनाना चाहिए, ये आपको ज्ञान होना चाहिए। अब आपको इसके लिए गहराई में जाना पड़ेगा, पंचांग की गहराई में जाना चाहिए कि एक पर्व, एक तिथि पर्व ऐसा होता है जिसको उषा काल व्यापिनी में मनाया जाता है, किसी को सूर्योदय व्यापिनी में मनाया जाना चाहिए, किसी को मध्यान्ह व्यापिनी में मनाते हैं और किसी को प्रदोष व्यापिनी, प्रदोष के समय पे मनाया जाता है। और कोई त्योहार ऐसे होते हैं जो निशित व्यापिनी यानी रात्रि में मनाने का विधान है। तो जो रात्रि में मनाने का विधान है वो रात्रि में ही हो, तो दूसरे दिन नहीं होना चाहिए, तो वो एक ही रात होगी। तो ऐसे पर्वों की तिथियों को फिक्स कर दें कि ये पर्व इस व्यापकाल व्यापिनी में मनाया जाएगा, बस। तो अभी इसके बारे में इतना ही हमें कहना है कि आजकल ये दो दो पर्व जो मना रहे हैं, इसको आपको खुद को थोड़ा सा गहराई में जाकर के चेक करना होगा कि ये पर्व उषाकालीन मनाने का है कि सूर्योदय काल में मनाने का है कि मध्यान्ह काल में मनाने का है कि प्रदोष काल में मनाने का है कि रात को मनाने का है। बस आपको इस आधार पर उस त्योहार को मनाना चाहिए। जैसे कृष्ण जन्माष्टमी, ये कृष्ण जन्माष्टमी रात को ही मनाने का विधान है, निश्चित व्यापिनी है। इसी प्रकार से महाशिवरात्रि, ये रात्रि शब्द जहां भी लगा है, काल रात्रि, महारात्रि, मोह रात्रि, दारुण रात्रि, ये सब रात को ही मनाने का विधान है। तो ये निश्चित व्यापिनी त्योहार कहलाते हैं। तो निश्चित व्यापिनी त्योहार रात्रि को ही मनाते हैं, तो रात तो फिर 24 घंटे के बाद में आएगी, इसलिए सभी को उसी रात को त्योहार मनाना चाहिए जो निश्चित काल वाले हैं। वैसे भी अन्य प्रकार के बहुत उदाहरण हैं। जय माता दी, जय मां कामाख्या। आपको शायद अब समझ में आ गया होगा कि कौन सा त्योहार किस समय पे मनाना चाहिए। फिर प्रश्न ये आया है कि एक व्यक्ति के प्रश्न कहना है, प्रश्न ये है कि उनको सपने में बार बार कोई लड़की आती है और उनके साथ गलत हरकत करके चली जाती है, और ऐसा ये आजकल कई बार होने लगा है, आए दिन होते रहता है, तो इसका क्या उपाय है? इन प्रकार के सपनों से हम बहुत परेशान हो गए हैं और इससे मुझे नींद भी नहीं आती और मेरा शरीर भी कमजोर होता जा रहा है।
तो इसका सीधा सीधा तरीका यह है कि जिस मनुष्य को सपने में कोई लड़की आकर के सहवास करती हो, संभोग करते हुए नजर आती हो, तो ऐसे मनुष्य का ये मान करके चलो कि ऐसे मनुष्य के साथ में अदृश्य शक्ति स्त्री जो अकाल मृत्यु को प्राप्त हुई, वह उस मनुष्य के शरीर के साथ में चिपक चुकी है। अब वह उसके शरीर का भोग करती है। तो ऐसे मनुष्य जिसको स्वप्न दोष ज्यादा आता हो या जिसको सपने में स्त्री के साथ सहवास करते हुए देखता है या किसी स्त्री को नग्न अवस्था में देखता हो, तो ऐसे पुरुष को तुरंत उसका इलाज कराना चाहिए। यानी उसके शरीर के साथ में जो स्त्री लग चुकी है, अदृश्य स्त्री लग चुकी है, अदृश्य स्त्री की आत्मा लग चुकी है, जो जवान थी और अकाल मृत्यु को प्राप्त हो गई, उसको अपने शरीर से निकलवा लेना चाहिए किसी अच्छे तांत्रिक गुनिया भोपा या ओझा के पास जाकर के, ताकि आपका शरीर ठीक रह सके, आपको नींद अच्छी आ सके और आप इस प्रकार के सपने से बचत हो सके। तो यदि आता है, यदि आपको कोई व्यक्ति मिल जाता हो इसको निकालने वाला, तो आप उनके पास अवश्य जाकर के जितनी जल्दी हो सके निकलवा लें। और यदि आपको कोई नहीं मिलता है तो आप देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी वो चीज सहर्ष निकाली जाएगी। अब अगला प्रश्न यह आता है कि क्या गायत्री मंत्र की साधना से सभी पापों का नाश हो जाता है? और पापों का नाश करने का उपाय क्या है? तो हमारा ये कहना है, जिन महाशय जी ने यह प्रश्न किया कि क्या गायत्री मंत्र से पापों का नाश हो जाता है, या फिर ये कहिए कि क्या पापों का नाश कैसे होगा, तो उसका तरीका यह है कि मनुष्य को ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए। ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके स्नान ध्यान करके सूर्य उदय की पहली किरण स्टार्ट हो, उसके पहले पहले मनुष्य को पांच माला गायत्री की जप करना चाहिए, तो पापों का नाश अवश्य होता है। गायत्री मंत्र पाप नाशक है, आत्मा की शुद्धि करता है, शरीर की शुद्धि भी करता है। यह ब्रह्मांड का मंत्र है।
तो पापों का नाश करने के लिए ब्रह्म मुहूर्त में रोजाना उठना प्रारंभ करें, स्नान ध्यान करें। सूरज की पहली किरण निकलती है तब तक उसके पहले पहले गायत्री की पांच माला हो जाना चाहिए। उसके बाद सूर्य नारायण भगवान को गायत्री मंत्र बोलते हुए आपको अर्घ प्रदान करना चाहिए। उसके बाद घर के देवी देवताओं की पूजन करें, कुल देवता की पूजन करें, पितरों का पूजन करें। अपने घर में बड़े बुजुर्ग जितने भी हो उनका सबका मान सम्मान करें। उसके बाद अपने हाथों से अपनी कमाई का कुछ हिस्सा दान करें, तत्पश्चात स्वयं भोजन करें। इससे पापों का नाश होता है। तीर्थ यात्रा करने से भी पापों का नाश होता है। तीर्थों में नंगा चलना चाहिए। नंगा चलने का मतलब है नंगे पैर चलना चाहिए, चप्पल जूते नहीं पहनना चाहिए, ताकि तीर्थों की जो रज होती है, धूल होती है, वह आपके शरीर पर, कपड़ों पर लग सके और आप पवित्र हो सको। तो तीर्थ स्थान में जब भी जाएं तो वहां पे आपको नंगे पैर ही जाना चाहिए। और तीर्थ स्थान में वहां पे यदि कोई कुआं हो, बावड़ी हो, तालाब हो, नदी हो, बहता पानी हो, उसमें स्नान अवश्य करना चाहिए। अपनी सामर्थ्य के अनुसार तीर्थ में अन्न का दान, वस्त्र का दान अवश्य करना चाहिए। इससे भी पापों का नाश होता है। और तीर्थों में जब भी जाएं तो कभी भी स्त्री संग रमण नहीं करना चाहिए। तीर्थों में जब भी जाते हैं तो किसी भी देवालय का, किसी भी मंदिर का फ्री का भोजन नहीं खाना चाहिए, क्योंकि बहुत से तीर्थ स्थान पे, मंदिरों में, आश्रमों में भंडारे चलते हैं। तो मनुष्य लोभ लालच के चक्कर में कि चलो यहीं भोजन कर लेते हैं, अच्छा भोजन मिलेगा, तो ऐसे भंडारों का भोजन नहीं करना चाहिए। और यदि करता है तो जितना पैसा होटल में भोजन करने में लगता है उतना पैसा वहां पर दान देना चाहिए, तब आपको भोजन करना चाहिए, अन्यथा पाप और चढ़ जाता है। पापों का नाश करने के लिए जिस तीर्थ पर आप जाते हैं उस तीर्थ के जो भी देवी देवता होते हैं उनकी पूजन अर्चन करना चाहिए। चाहे जैसी भी पूजन अर्चन वहां पे होती है वो पूजन अर्चन अवश्य करें, इससे भी पापों का नाश होता है। और तीर्थ स्थान में रह करके ज्यादा से ज्यादा बजाय घूमने फिरने के जप करना चाहिए। किसी नदी किनारे बैठ करके, किसी मंदिर में बैठ करके, तीर्थ स्थान के मंदिर में परिसर में बैठ करके, किसी पीपल के वृक्ष के नीचे बैठ करके जप करना चाहिए। इससे भी पापों का नाश अवश्य होता है। और जब भी तीर्थ में जाएं, एक दो रात अवश्य रुकना चाहिए और वहां से संबंधित जितना हो सके रात दिन कम से कम सोएं, कम से कम भोजन करें और ज़्यादा से ज़्यादा जप और तप और दान धर्म करना चाहिए, इससे भी पापों का नाश होता है। पापों का नाश करने के लिए मनुष्य को अपनी स्वयं के नाम पे ज़मीन खरीदना चाहिए और उस ज़मीन पर वट वृक्ष लगाना चाहिए, पीपल का वृक्ष लगाना चाहिए, इमली का वृक्ष लगाना चाहिए, जामुन का वृक्ष लगाना चाहिए, आंवले का वृक्ष लगाना चाहिए। ये वृक्ष मनुष्य को पापों से मुक्ति दिलाने का काम करते हैं। और ऐसे वृक्ष लगाना चाहिए जिन वृक्षों से रसदार फल प्राप्त होते हैं और लंबे समय तक चलते हैं। ऐसा करने से भी पापों का नाश अवश्य होता है। किसी भूखे को भोजन कराना, किसी अधनंगे मनुष्य को कपड़े दान करना, यह भी पापों का नाश करता है। तो मनुष्य को पापों का नाश करने के लिए हमारे हिंदू धर्म में जो परंपरागत संस्कार, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज, मान्यता, प्रथाएँ हैं, उनका पालन करना चाहिए ताकि आपके पापों का ज़्यादा से ज़्यादा नाश हो सके और आप सुखी जीवन व्यतीत कर सके। मनुष्य को रोज़ाना हवन अवश्य करना चाहिए, इससे भी पापों का नाश होता है। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।